हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं D-MART के बारे में। अगर आपके पास D-MART नहीं है तो ये खबर आपके लिए बहुत अच्छी है, आप खरीद सकते हो, दम भर खरीद सकते हो। अगर आपके पास D-MART है तो मैं बोलूँगा थोड़ा बहुत आपको नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो आज के डेट में अगर आप देखते हो D-MART में तो लगभग थ्री टू फोर परसेंट की गिरावट है और इसका जो क्वार्टर रिजल्ट था दोस्तों वो भी काफ़ी अच्छा आया था, लेकिन फिर भी आज के डेट में क्यों गिरावट है और क्या खबर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट में देख लेते हैं कि आज जो है D-MART ने कैसा परफॉर्म किया है। तो सबसे पहले तो अभी देख लेते हैं, अभी Market बंद होने के बाद जो इसका करंट Market प्राइस है 2200, एग्जैक्ट 2200 के आसपास है। और जो प्रीवियस प्राइस था कितना था दोस्तों, 2283 के आसपास था और जो 83 रुपीज़ है आज टूट चुका है। और ओपन हुआ था 2222 में, हाईएस्ट गया था 2275। ओपन कितने पे हुआ था 2000, मतलब थोड़ा बहुत हाईएस्ट गया था। लेकिन फाइनली अगर हम देखते हैं तो स्टॉक में गिरावट होता है और स्टॉक ने जो हाईएस्ट मारा था वो कितना मारा था, ट्वेंटी, फिफ्टी टू वीक लो देखते हैं तो two thousand five hundred sixty rupees का, और जो लोएस्ट है one thousand two hundred eighty rupees का। लोग खरीदने के लिए दोस्तों D-MART पागल हो जा रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जो डिलीवरेबल क्वांटिटी है अराउंड सेवेंटी हम बोल सकते हैं दोस्तों, सेवेंटी परसेंट आज के रेट में जो भी है यहाँ पर आपको बताया जा रहा है सेवेंटी परसेंट के आसपास यहाँ पर है। तो खबर ये आ रही है दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं एवेन्यू सुपरमार्ट मतलब D-MART के ऊपर कि यहाँ पर आपको जो है बताया गया है कि सिल कॉल मतलब कि दोस्तों D-MART का जो प्राइस है गिर रहा है और कहाँ तक गिर सकता है। देखिए ये जो हाईएस्ट बनाया था दोस्तों 2004 या 500 के आसपास था, उसके बाद यहाँ पर आपको सेल कॉल दिया गया है। यहाँ पर जो है आ, किसी ब्रोकर ने दोस्तों सेल कॉल दिया और बहुत ही तगड़ा दिया है। उसका जो टारगेट रखा है वो दोस्तों one thousand six hundred fifty eight rupees का टारगेट दिया गया है। और मैं तो बोलता हूँ दोस्तों अगर मान लीजिए 1800 के आसपास ये स्टॉक आपको मिलना स्टार्ट हो गया, 1800 के नीचे गया, तो मैं तो बोलूँगा आप बिल्कुल बेहिचक खरीद सकते हो और एक भी शेयर आपको नहीं छोड़ना है। क्योंकि आप समझ लीजिए D-MART एक बहुत अच्छा स्टॉक है यार, और इतना ज़्यादा अगर करेक्ट हो जाएगा तो हम, हम रुक नहीं सकते। आज के डेट में ही यहाँ पर देख लीजिए सेवेंटी परसेंट का जो डिलीवरी आपको दिखाया जा रहा वो भी अगर 2200 के लेवल में है तो 2200 के लेवल में यहाँ पर 70 परसेंट की है। तो दोस्तों जब ये 1800 के लेवल में आ जाएगा तब तो मुझे लगता है दोस्तों ये आपको अपर सर्किट में दिखाई देगा, अपर सर्किट में ही दिखाई देगा ही, ठीक है। अगर लगभग कितना बताया गया तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं 25 परसेंट की गिरावट हो सकती है। और जब 25 परसेंट की गिरावट हो जाएगा और जब दोस्तों ये पूरा नीचे चला जाएगा तो आप बहुत अच्छे तरीके से खरीदारी कर सकते हो। तो जिन्होंने नहीं खरीदा वो दोस्तों जैसे ही 1800 के लेवल में आएंगे आप एस I P करना स्टार्ट कर सकते हो। और इसके पीछे क्या रीज़न है वो भी तो आपको जानना जरूरी है ना कि किस वजह से D-MART को इतना ज़्यादा जो है लोअर सर्किट बताया जा रहा है। और उसका वजह यहाँ पर देखिए मैं आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ धीरे धीरे। देखिए पहले तो कंपनी का नाम है और यहाँ जो रेटिंग दिया गया है क्या किया गया है, रिड्यूस कर दिया गया है। करंट Market प्राइस कितना था 2398 और जो ये टीपी का मतलब होता है दोस्तों टारगेट प्राइस, टारगेट प्राइस कितना है दोस्तों फिफ्टी एट रुपीज़ के आसपास। और ये क्यों किया गया, ठीक है, थोड़ा सा जूम करके आपको अच्छी तरीके से दिखाऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यहाँ पर बोला गया है, समझने का कोशिश कीजिएगा, ठीक ना, प्लीज़। यहाँ पर देखिए मार्च में जो सेल्स हुआ था दोस्तों वो अप था, कितना, इलेवन परसेंट, ठीक है। मार्च में जो सेल था वो 11 परसेंट अप था। उसके बाद अप्रैल आया दोस्तों, अप्रैल में 45 परसेंट अप था, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, बहुत गजब का प्रॉफिट हुआ था, ठीक है। लेकिन जो मई था दोस्तों, मई में केवल 17 परसेंट अप था, वो तो गलत बात है। अगर अभी आप देख लीजिए तो दोस्तों अप्रैल में ये 45 परसेंट था और जो मई है, मई में ये 17 परसेंट है, तो हम बोल सकते हैं ना कि सेल्स में क्या हुआ है, डिक्रीज़ हुआ है। सेल्स दोस्तों यहाँ पर इंक्रीज़ नहीं हुआ है, सेल्स डिक्रीज़ हुआ है। तो अगर हम इसका बार ग्राफ बना लेते हैं दोस्तों, तो ये मान लीजिए फोर्टी फाइव है और ये मान लीजिए सेवेंटी है, तो दोस्तों हम सेल्स में क्या देखेंगे, गिरावट देखी जा रही है। इस वजह से यहाँ पर आपको बहुत लंबा जो है गिरावट देखने को यहाँ पर बताया जा रहा और ये भी बताया जा रहा है reduction in the sale general merchandise. दोस्तों यहाँ जो जनरल उनके जो मर्चेंडाइंस हैं, तो यहाँ पर जो काम करते हैं दोस्तों, जो एक जगह से दूसरे जगह पर होते हैं उनको बोलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर क्या बताया जा रहा है, जो एम्प्लॉयर है दोस्तों वहाँ पर कॉस्ट लोअर है, सेल्स रिड सेल्स जो है वो क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, मतलब धीरे धीरे कम होते जा रहा है। वो किसकी वजह से हो रहा है, वो भी लॉकडाउन की वजह से हो रहा है। और वो भी यहाँ देख लीजिए बताया जा रहा है we are cutting F Y final year twenty one and F Y twenty two E P S estimate of D Mart by sixteen percent. अब ये ई पी एस क्या होता है भाई, earning per share. Earning per share का मतलब होता है कि आपको एक शेयर पे कितना ज़्यादा अर्न करके दे रहा है वो स्टॉक, कितना, मान लीजिए आपने एक ही स्टॉक खरीदा तो वो आपको कितना कमाई करके दे रहा है भाई साल भर में। वो यहाँ पर बोल रहा है कि ई पी एस कट कर लेंगे, अगर ई पी एस कट कर लेंगे तो भाई नुकसान होने का ज़्यादा चांसेस हो जाएगा, ठीक है। एक चीज़ इतना याद रखें, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, जो डेटा है उसके बेस पे मैं आपको बस इन्फॉर्म कर रहा हूँ। ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचना ज़रूरी होता है क्योंकि कुछ लोग हैं जिनको ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। वहाँ देख लीजिए DMart में sixty point eight percent and the eight point one percent due to क्यों, क्यों तो due to lockdown impact on, यहाँ देख सकते हैं सेल्स में डिक्रीज़ हुआ है भाई, वो भी किसकी वजह से, तो लॉकडाउन की वजह से हुआ है। और उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है हायर कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस, मतलब दोस्तों कॉस्ट क्या है बढ़ा दिया गया था। उसके बाद डीले देख लीजिए, delay store opening and the safety cost, तो मतलब स्टोर बंद था तो अगर बंद रहेगा तो दोस्तों देखिए अगर एक दिन भी बंद रहता तो मुझे लगता है करोड़ों के हिसाब से यहाँ पर नुकसान होता होगा। तो जो स्टोर ओपन वाला होने वाला था वो भी डीले हो गया था दोस्तों, और सेफ्टी का भी कॉस्ट लग रहा था भाई। अगर आप जा रहे हो तो एक तो आपका जो प्रोडक्ट है वो नहीं सेल हो रहा, उसके, उसके बाद आपको सेफ्टी के लिए क्या लेना है दोस्तों, गारंटी लेना। अगर आप गारंटी नहीं लोगे तो गवर्नमेंट आपको ओपन करने ही नहीं देगी, कोई भी शॉप आपको ओपन नहीं करने देगा। अगर आप गारंटी लेते हो सेफ्टी का तो ही आपको काम करने देगी। और ऊपर से ये बताया जा रहा है दोस्तों कि although worst seems to over given, मतलब कि दोस्तों ये, ये बताना चाहता है कि improvement in May sales impact near term margin of the suffer due to the higher cost and the poor sales. तो यहाँ पर देखिए, आ, एक मंथ था, यहाँ देखिए ये मंथ को दोस्तों ये फोकस कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए सेल्स बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ हो गया था। मैंने आपको बताया ना वीडियो को स्टार्टिंग में मई में, तो ये देखिए ये जो सेल्स आपको वहाँ बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ हो गया था, जो 45 था अगर वो 11 या 15 हो जाता है तो भाई गिरावट तो होगी ना, 17 था, ठीक है, 17 के आसपास तो गिरावट होगी। यही बताया जा रहा है दोस्तों कि पूर सेल्स मतलब कि पहले जो सेल्स हो रहा था वो तो सही था, लेकिन अभी जो है दोस्तों सेल्स हुआ लेकिन बहुत कम हुआ। आप ही देखिए दोस्तों जो DMart का रिजल्ट काफ़ी अच्छा, बहुत लोग बोल रहे थे कि भाई DMart का रिजल्ट ये है वो है, लेकिन दोस्तों ये हमें देखना है ना कि सेल्स ऊपर गया या डायरेक्ट नीचे जा रहा। सेल्स इंक्रीज तो हुआ, देखिए सेल्स कैसे इंक्रीज हुआ, ये पहले DMart ऊपर जा रहा था, अब दोस्तों ये जब नीचे आया, ठीक है, सेल्स ऐसे इंक्रीज हो रहा, तो अगर फाइनली देखें तो भाई ये लेवल को अगर तोड़ देता है तो सेल्स जितना भी इंक्रीज हो जाए ये नीचे ही जाएगा, यहाँ पर बताया जा रहा। और ऊपर से यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि जो DMart है यहाँ पर देख लीजिए, DMart has achieved more broader based store opening in the FY20 as the against FY19. Top 14 calculator have the 42% new opening as the against 85%. मतलब कि दोस्तों ये जो भी है रिकवर करने के लिए DMart जरूर स्टार्ट करेगा, अपना कोई ना कोई कोशिश करेगा। लेकिन फिर भी अगर हम देखते हैं कोरोना वायरस की वजह से दोस्तों बड़े बड़े बिजनेस का जो है नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ, तो थोड़ा बहुत इसमें भी आपको नुकसान देखा जाएगा। और देखिए ये तो अलग बात होगी, यहाँ पर आपको ग्राफ में देखिए आपको बताया जा रहा, थोड़ा सा देखिए जो ग्रोथ है दोस्तों यहाँ पर एल पी एफ का जो ग्रोथ है यहाँ पर थोड़ा सा, हाँ तो देखिए जो डायरेक्ट है वो धीरे धीरे नीचे जा रहा। अगर फाइनली हम देखते हैं तो दोस्तों ये लेवल में थोड़ा सा ऊपर तो गया था, लेकिन ऊपर जाने के बाद यहाँ से नीचे चला गया। तो हो सकता है दोस्तों जो ब्रोकर बता रहे हैं यहाँ पर कि थोड़ी बहुत आपको नुकसान देखी जाए, तो इसीलिए मैं बोलना चाहता हूँ अगर थोड़ा बहुत नीचे चल जाता है तो आपको वहाँ से ख़रीदना स्टार्ट करना है। कहाँ से दोस्तों, जब 2000 के आसपास से लेवल पर आ जाएगा तब। और यहाँ पर देखिए आपको ये भी बताया जा रहा है कि दोस्तों जो F Y seventeen, eighteen, nineteen, twenty, यहाँ ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू तक बताया जा रहा है। तो दोस्तों ट्वेंटी टू तक जो इनका एक्सपेक्टेशन था कि हाँ बहुत ज़्यादा DMart में इंक्रीज़ हो सकता है, क्या प्रॉफिट इंक्रीज़ हो सकता है, ऊपर जा सकता है, लेकिन अब क्या है दोस्तों यहाँ पर कर दिया गया है। देखिए ये ऊपर जाने वाला था लेकिन अब यहाँ पर कर दिया गया, इस वजह से थोड़ा बहुत आपको गिरावट तो देखने को मिलेगी ऐसे स्टॉक में। तो हमें क्या करना चाहिए, अभी थोड़ा सा हमें पेशेंस रखना चाहिए। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ जिन्होंने पहले से ख़रीद रखा है हायर प्राइस पे, तो मैं, मैं उनको बोलूँगा अभी वेट कीजिए, एवरेज मत कीजिएगा। अगर आपको एवरेज करना होगा तो बिलो 1900, मतलब कि दोस्तों 1900 से जब नीचे जाना स्टार्ट करेगा तो आप एवरेज करना स्टार्ट कर सकते हैं, जिन्होंने ख़रीद लिया पहले। लेकिन जो लोग नया से ख़रीदना चाहते हैं मैं उनको बोलूँगा कि आप जो है 18 या 1900 के बीच में एस I P करके ख़रीद सकते हैं। एस I P देखिए जिनके पास नहीं था उनके लिए एक बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि जिन्होंने नहीं ख़रीदा था अगर वो लोएस्ट प्राइस पर ख़रीदेंगे वो भी DMart जैसे स्टॉक को, तो उनको बहुत बड़ा मुनाफा होगा, बहुत अच्छा मुनाफा भी होगा। क्योंकि अगर DMart की बात कर लेते हैं तो भाई ऑल इंडिया में चल रहा है, ऑल इंडिया में चल रहा है भाई ये DMart है। तो DMart कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है। यहाँ पर देखिए आपको इनकम स्टेटमेंट दिखाया जा रहा है, अगर ये भी मैं बता दूँ तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर आपको ये भी करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है अभी।
तो ईपीएस का मतलब क्या होता है दोस्तों? ईपीएस का मतलब होता है अर्निंग पर शेयर। पहले कितना था? 14 था, फिर कितना हो गया? 20 हो गया, फिर कितना हो गया? 20 था। तो ये रहा दोस्तों कांस्टेंट था, यहाँ पर इस जगह पर कांस्टेंट था, उसके बाद 29 मतलब 30 के आसपास जाने वाला था, लेकिन अभी बताया जा रहा है कि इसमें कट कर दिया जाएगा। तो हो सकता है भाई थोड़ी बहुत गिरावट हो जाए। तो मैं बोलूँगा कि अभी आप वेट कीजिए और अच्छे समय के लिए इंतजार कीजिए, और जैसे भी कोई न्यूज़ आएगा तो मैं आपको जल्दी इन्फॉर्म कर दूँगा। ठीक है, तो दोस्तों अगर मान लीजिए आपको कहीं डीमेट अकाउंट ओपन करने में तकलीफ हो रही है तो आप दोस्तों एंजल ब्रोकिंग में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। यहाँ पर आपको बिल्कुल ज़ीरो चार्जेस लगेगा दोस्तों, आप ज़ीरो से स्टार्ट कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में आपको डीमेट अकाउंट ओपन करना है और उसके बाद अपना डीमेट अकाउंट से आप क्या कर सकते हो, काम स्टार्ट कर सकते हो। और यहाँ पर जो आपको अगर डिलीवरी में काम करते हो दोस्तों इन्वेस्टमेंट के लिए, तो यहाँ आपको बिल्कुल ज़ीरो चार्जेस लिया जाएगा, फ्री में आपका डीमेट अकाउंट ओपन हो जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर सपोर्ट भी दिया जाएगा कि कौन सा स्टॉक आपको ख़रीदना है, कौन सा स्टॉक आपको नहीं खरीदना चाहिए, आपको यहाँ पर लेबल बताया जाएगा, सपोर्ट दिया जाएगा। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके वहाँ से अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में।